Hi everyone, very good morning to all of you and you are most welcome. Welcome to selection target. कैसे आप सभी लोग और कैसी चल रही है आपकी तैयारी? सभी लोग लाइव आ जाएं और प्लीज़ सेशन को लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया कीजिए। ये आपकी अपनी ड्यूटी समझिए, क्योंकि ज़्यादातर लोगों तक ये बात पहुंचेगी, बच्चे देखेंगे, क्योंकि बहुत ऐसे हैं कि जिन तक ये सेशन नहीं पहुंचता है, गरीब गाँव ग्रामीण क्षेत्र के बच्चे हैं। तो कर भला तो हो भला, अच्छा करते तो हमें अच्छा मिलता भी है। तो चलिए मैं सेशन को स्टार्ट करूंगा और आपकी डिमांड पर sir transformation, sir transformation, transformation पढ़ा दीजिए। लीजिए, आपके सामने हाजिर है आपका ही फेवरेट टॉपिक ट्रांसफॉर्मेशन मैं आपको पढ़ाऊंगा और बहुत ही इजी वे में मैं आपको पढ़ा दूंगा। तो सभी लोगों का स्वागत है। Inspirational zone, Anuradha Mishra, Veenu, M K Yadav, Sonam, Priyanshi, Antima, Nazra, Krishni, Hina, Anuradha, Sandhya, Kimmi, Aditya, चलिए मोहम्मद आसिफ, संध्या गुप्ता और समर सिंह, ललिता शर्मा, सभी का, अंतिमा, सभी का स्वागत है। और क्लास को स्टार्ट करने से पहले जैसा कि आप जानते हैं, एक छोटी सी जानकारी है जो कि मोटी सी जानकारी है। फोर नाइन नाइन में आप मेंबरशिप ले सकते हैं, आपको कंप्लीट Grammar कोर्स मिलेगा और साथ में आपको उसकी पीडीएफ नोट्स भी मिलेंगे और प्रैक्टिस सेशंस की सारी पीडीएफ्स आपको मिलती है, जिसमें आपको कई सारे किताबों का निचोड़ आपको मिलता है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। आप दस किताबें नहीं खरीद सकते, आप बीस किताबें नहीं खरीद सकते, लेकिन सबका निचोड़ आपको मेरे प्रैक्टिस सेशंस में मिलता है। और वोकैब क्लासेस आपको मिलती हैं, उसकी पीडीएफ नोट्स मिलेंगे और कंप्लीट वीडियो कोर्स एक साल तक आप वॉच कर पाएंगे। जो भी हमारे मेंबर्स हैं, पर्सनल गाइडेंस भी आपको दिया जाता है। तो यदि आप इंटरेस्टेड हैं आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। और आज मैं पढ़ाने चल रहा हूं sentence transformation को। तो प्रणाम महजबीन और सभी को, ठीक है, रेखा, जाशमीन, शिखा, आलोक। चलिए तो देखिए, एक बात मेरी समझिएगा आप सभी लोग, सबसे पहली चीज़ कि ट्रांसफॉर्मेशन पढ़ते समय जो पॉइंट्स याद रखने, पहली बात तो ये कि पहली बात आप रूल्स को समझने का प्रयास कीजिएगा, यानी पहले मेरी बात को सुनिएगा, ठीक है, उसके बाद अपने दिमाग में बुनिएगा और इसके बाद जब प्रैक्टिस करवाऊंगा तब ऑप्शन में चुनिएगा। यही मंत्र है अच्छी तरह से Grammar सीखने का। पहले गुरु की बात को सुनिए, फिर दिमाग में बुनिए और फिर चुनिए, ठीक है। ऐसा नहीं कि कुछ भी आप अपने मन का बनाने लग जाते हैं, फिर पूछते रहते हैं बीच बीच में, सर ये ऐसा होगा वैसा होगा कि नहीं होगा। ऐसे में मालूम नहीं चलता है कि आप किस सेंस में बना रहे हैं, आपका स्ट्रक्चर क्या है, क्योंकि कई सारे मैसेजेस कंटिन्यू आ रहे होते हैं। तो ये आपको थोड़ा सा सावधानी बरतनी सीखते समय, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहला मैं आपको कन्वर्ट मतलब आपसे पूछता चलूंगा, यानी पहले क्वेश्चंस भी करूंगा, बाद में उसके रूल्स भी बताऊंगा। इससे दो चीज़ें हैं, आपको आता है कि नहीं आता ये आपको मालूम चल जाएगा, और यदि नहीं आता है तो मैं आपको बताऊंगा तो आप सीख भी जाएंगे, ठीक है।
तो इसी तरीके से हम आ, से, आ, आज के सेशन को अटेंड करेंगे। चलिए, तो सबसे पहले आपको करना है कन्वर्ट इनटू नेगेटिव। आपको नेगेटिव बनाना है। लिखा हुआ है he is a rich man, इसका नेगेटिव बनाइए, क्या बनेगा, जरा सब लोग प्रयास कीजिए बनाने का, ठीक है। गुड मॉर्निंग, चलिए अर्जुन कुमार, मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? चंचल, कार्तिकेय, शिल्पी, रेनू। और गाइस शेयर लाइक कर दिया कीजिए। देखिए थर्टी सेवन लोगों ने लाइक किया अभी भी, है ना, कहने के बाद भी आप मेरी बात नहीं सुनते हैं। बताइए क्या फ़ायदा मुझे, मुझे क्या अच्छा लगेगा। तो बिल्कुल देखिए, अब किसी ने बनाया प्रीति मित्तल करे he is not a rich man, बना दिया ना he is not a rich man, ठीक है, बस हो गई गलती, हो गई गलती सब लोग, ठीक है। ये बचपन में पढ़ते थे। हाँ, जो लोग और भी काजल कुमारी, ऑल इन वन ये सब बना रहे हैं वो अच्छा है, है ना। तो आप लोग क्या कर रहे हैं ना, गलतियां कर रहे हैं बचपन वाली, कि आपसे कहा गया नेगेटिव बनाइए तो आपने क्या लिख दिया कि he is not a rich man, और आपको क्या लगता है कि आप कंपटीशन दे रहे हैं और आपसे वो बच्चों का सवाल पूछेगा, कभी नहीं। अब इस रूल्स को समझने का प्रयास कीजिएगा। हमेशा जब भी आप नेगेटिव बनाइए तो एक बात का खास ख्याल रखिए कि जो सेंटेंस है इसका मीनिंग चेंज नहीं होना चाहिए। यानी यदि वो कह रहा है कि he is a rich man, वो अमीर आदमी है, तो भैया उसको अमीर ही बना के रखिएगा, गरीब मत बना दीजिए, ठीक है। उसको अमीर ही रखिए, गरीब मत बना दीजिए। तो आपको क्या करना है कि नेगेटिव लगा करके आपको सेंटेंस, देखिए इसको बनाते हैं कि आप नेगेटिव वर्ड को यूज करेंगे, साथ में क्या करेंगे, अपोजिट मीनिंग लिखेंगे। क्या लिखेंगे, अपोजिट लिखेंगे। यानी he is a rich man का बनेगा कि ही इज, ठीक है, not a, he is not a poor man लिखेंगे, यानी कि वह एक गरीब आदमी नहीं है, और इसका मतलब हुआ कि वह एक अमीर आदमी है। बात समझ में आ गई। He is not a poor man, क्योंकि देखिए क्या सेंस निकला कि वह एक गरीब आदमी नहीं है, मतलब कि वह एक अमीर आदमी है। मैन इज मॉर्टल, तो बनाएंगे मैन इज <clears throat> नॉट, अब इसका बना देंगे अपोजिट, तो इमॉर्टल लिख देंगे कि मैन जो है वो इमॉर्टल नहीं है, मतलब कि नश्वर नहीं है, मतलब कि मानव नश्वर है। इसका मतलब हुआ कि मानव नश्वर नहीं है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर क्या निकल के मैन इज मॉर्टल, मानव नश्वर है, अनश्वर बोलिए चाहिए, इम लग गया अनश्वर बोलिए, ठीक है। हिंदी में नहीं बता रहा हूँ, हिंदी मुझे बहुत अजीब लगने लग गई है अब। <laughs> बात समझ में आ गई। अब लिखा है शी इज ऑलवेज केयरफुल, तो बेटा देखिए सी के बाद में लिखा शी इज ऑलवेज लिखा मैंने, तो शी इज लिखा, ऑलवेज लिखा हुआ है, तो ऑलवेज का उल्टा क्या बनता है, नेवर बनता है। ऑलवेज माने हमेशा और नेवर मीन्स होता है कभी नहीं, तो शी इज नेवर, और केयरफुल का लिख देंगे यूजलेस लिख देंगे बेटा, ठीक है, सॉरी केयरलेस लिखेंगे, केयरलेस लिखेंगे, ठीक है। क्या लिखेंगे, शी इज नेवर केयरलेस लिखेंगे बेटा। केयरफुल का उल्टा होता है केयरलेस होता है। क्लियर हो गया ये पॉइंट आपको समझ में आ गया।
यू आर इंटेलिजेंट लिखा हुआ है तो आप लिखेंगे यू आर नॉट फूलिश लिखेंगे। इंटेलिजेंट का क्या होता है? फूलिश होता है। तो एक तो ये तरीका है जहां पर देखिए मैं आपको कई तरीके बताऊंगा, जहां पर जो तरीका अप्लाई हो सकता है आसानी से वहां पर उस तरीकों को अपना करके आप सेंटेंस को नेगेटिव में चेंज कर सकते हैं या सेंटेंस का ट्रांसफॉर्मेशन कर सकते हैं आसानी से। बात समझ में आ गई? बोलिए यस या नो। ठीक है, तो इस यहां पर मैंने आपको रूल बताया कि नॉट प्लस अपोजिट लगा करके आप बना सकते हैं। एडजेक्टिव का अपोजिट बना दीजिए, आपको आंसर मिल जाएगा। चलिए इसके बाद रूल, ये रूल भी यही देखिए लिखा हुआ है, नॉट या नेवर लगा करके और अपोजिट वर्ड का प्रयोग करके आपको क्या करना है, नेगेटिव बना देना है। ठीक है, आसान है। अब अगला देखते हैं। अब मैंने आपसे पूछा कि कन्वर्ट इनटू, इसमें लिखा हुआ है यू आर इंटेलिजेंट, वही शब्द हैं जो आपने पहले पढ़ा था, जिसमें आपने बताया कि यू आर नॉट फूलिश। ठीक है, यू आर नॉट फूलिश, लेकिन इसको एक तरीके से और बना सकते हैं और वही बनाने के लिए मैं आपको बताने जा रहा हूँ। एक तरीका तो आपने सीख लिया, उससे तो बनना ही है, लेकिन एक और तरीके से आप यू आर इंटेलिजेंट को बना सकते हैं, क्योंकि आपके एग्जाम में देगा, ऑप्शन में दिखेगा आपको, तो आपको लगेगा कि अरे ये कैसे हो सकता है, ये तो नहीं हो सकता, क्योंकि हमको स्ट्रक्चर नहीं पता होता है, हम नहीं पढ़े होते हैं। लेकिन आज आप समझ में आ जाएगा। अब मैंने आपसे कहा कि यू आर इंटेलिजेंट, तो मैंने इसको बनाया कि you are not without wisdom, without wisdom मैंने इसको बनाया। ठीक है, मैंने कहा कि you are not without wisdom, यानी इसमें रूल क्या लगाना है, इस पे रूल लगाना है कि डबल नेगेटिव का यूज करते हैं तो वो भी क्या कहलाता है, याद रखिएगा। देखिए जब डबल नेगेटिव लगाएंगे तो सेंटेंस का नेगेटिव का नेगेटिव हो गया और मीनिंग भी चेंज नहीं होगा। ठीक है, मीनिंग भी चेंज नहीं होगा, क्योंकि देखिए डबल, डबल इंट्रोगेट, डबल नेगेटिव का मतलब हो गया कि यही वाला पॉजिटिव सेंस हो गया, मतलब सेंस पॉजिटिव है लेकिन सेंटेंस नेगेटिव है, क्योंकि इसमें नॉट का यूज किया गया है, तो सेंटेंस नेगेटिव है लेकिन जो सेंस है वो पॉजिटिव ही निकल करके आएगा, यानी सेंस में कोई बदलाव नहीं होगा। तो you are not without wisdom. ऐसे देखिए लिखा हुआ है every rose plant has thorns. अब इसको बनाने के लिए, हाँ आलोक कह रहे मुझे नहीं पता था, इसीलिए तो मैं पढ़ा रहा हूँ। ठीक है, मैंने देखिए अपना कमिटमेंट पूरा कर रहा हूँ, मैं आपसे प्रॉमिस किया था कि आपको फ्री ऑफ कॉस्ट पूरी ग्रामर पढ़ाऊंगा, पढ़ा रहा हूँ। अब अगर आप मेरा सपोर्ट चाहते हैं तो आपको मेरा सपोर्ट करना पड़ेगा, और सपोर्ट इतना ही करना है कि आप लाइक शेयर जरूर किया कीजिए। ठीक है, अब देखिए every rose plant has thorns, तो मैं आपको एक चीज़ बता दूं बेटा कि जब सेंटेंस एवरी से स्टार्ट हो रहा होता है तो आपको बनाइए देयर से कि there is, there is no rose, there is no rose plant, ठीक है, विदाउट without क्या thorns. There is no rose plant without thorns. देखिए नो भी लग गया, मतलब वही कि नॉट और नो प्लस विदाउट, ठीक है, बिल्कुल। और इसके बाद में आपको आ, जो उसका क्या बोलते हैं सिनोनिम लिखना है आपको, यहाँ पर अपोजिट नहीं लिखना बेटा, ठीक है, सिनोनिम लिखना है। बात समझ में आ गई? तो याद रखिएगा, तब ऐसे बनाएंगे, जब एवरी से दिया होगा तो स्ट्रक्चर बना के देगा वो देयर से, there is no rose plant without thorns. और ऐसे ही बनाइएगा, जो स्ट्रक्चर मैं पढ़ाता हूँ वो बिल्कुल आपके एग्जाम के ओरिएंटेड ही होता है, ये बात ध्यान रखिएगा। अगर आप अपने स्ट्रक्चर से पढ़ना चाहते हैं तो वो आप एग्जाम में मार खा सकते हैं, ठीक है। तो मैं वो स्ट्रक्चर बताता हूँ जो एग्जाम में आता है, क्योंकि Grammar में एक सेंटेंस बीस तरह से बन सकता है, मैं बीस तरह नहीं जानता। जानने का मतलब ये कि मैं सब कुछ चेक नहीं कर सकता, लेकिन यहाँ पर जो मैं स्ट्रक्चर बता रहा हूँ वो आपके एग्जाम में पूछा जाएगा, तो याद रखिएगा। ये आपने सीखा और ये आपने सीखा। अब जैसे मैं कह दूं, मैंने कहा कि आई, हाँ, अब मैंने जैसे लिखा दिया कि I love you, इसका बनाइए कैसे बनाएंगे। अब देखिए कितना आसान है, मैंने कहा I love you, अब इसको बनाइए कैसे बनाएंगे, ये भी एग्जाम में पूछा गया है, मतलब इस तरह की सेंटेंस जो छोटा सा है लेकिन पूछ देगा। तो इसका बनाएंगे कि I love you, मतलब मैं आपसे प्रेम करता हूं, इसका मतलब ये हुआ कि I am not without love, कि मैं बिना प्यार का नहीं हूं, I am not love without, मतलब मैं बिना प्यार का नहीं हूं, मतलब कि मैं प्यार में हूं। तो I am not without love of a for you, आपके प्रति, ठीक है। तो ये इस तरह से बनता है sentence, I am not without love for you. तो इसमें मैंने आपको इसका बना करके भी दिखाया, ठीक है, बात समझ में आ गई, क्लियर हो गया बेटा। चलिए इस तरह से बनाना है, बस आपको सीखना है, प्रैक्टिस कराऊंगा आपको, आज अपने आप सारी चीजें समझ में आ जाएंगी। अब बताइए, where there is will there is way, everyone hates dirty politics, इसका क्या बनेगा, बनाइए चलिए, ठीक है, कोई बात नहीं, चलिए <laughs> समझ में आ रहा है। अब देखिए where there is will there is way, मतलब there is no will, आपको पता है कि there is no way without will, आपको ऐसे बनाना है कि there is no way without will, ठीक है। गुड मॉर्निंग चिंकू। चलिए बात समझ में आ गई आप सभी को कि there is no way without will. तो देखिए नो नेगेटिव भी लग गया, विदाउट भी लग गया, और विल मतलब इच्छा है। आपको पता है कि will verb भी होती है लेकिन विल माने इच्छा भी होती है, ठीक है। और विल माने आप जानते हैं कि एक वो भी होता है जिसको लोग लिख के मरने से पहले लिख के जाते हैं, वसीयत।
क्या होता है, वसीयत भी होता है, ठीक है। तो यहाँ तक चीजें आपने समझ ली। There is no way without fail, ऐसे लिखा हुआ everyone hates dirty politics. अब देखिए एवरी वन लिख जाए या एवरी लिख जाए, मैंने आपसे पढ़ाया अभी अभी बताया कि एवरी लिखा हो एवरी वन लिखा हो, आपको सेंटेंस को देयर से बनाना है। तो लिखा है everyone hates dirty politics, तो आप बोलेंगे there is no one who, यानी कोई ऐसा नहीं है, who does not, जो नहीं करता है, क्या हेट करता है, जो नहीं करता है, नफरत नहीं करता है, किससे, डर्टी पॉलिटिक्स से। यानी there is no one who does not hate dirty politics, ठीक है। There is, बिल्कुल बढ़िया कृष्ण पटेल, ठीक है, देयर, चलिए तो there is no one who does not hate dirty politics. तो जहां पर आपको एवरी वन दिख जाए बेटा, एवरी दिख जाए, यहां पर तो देयर था ही तो आपने देयर से बना ही दिया, लेकिन कहीं पर आपको एवरी या एवरी वन दिखता है, वहां पर आपको देयर से बनाना है। लेकिन ध्यान रखिएगा अभी आगे एवरी वन वाला और आएगा जहां पर हु रहता है, तो जहां पर हु रहता है वहां पर हम एवरी वन लगाते हैं, वो मैं आपको आगे बताऊंगा, वो इंट्रोगेटिव वाला स्ट्रक्चर होता है। बात समझ में आ गई आप सभी को? बिल्कुल ठीक है। हाँ, वो इस तरह से लिखा एवरीवन हेट्स पॉलिटिक्स, ऐसे भी बना सकते हैं, ठीक है। नेगेटिव भी ऐसे भी बना सकते हैं, जैसे कि बनाया कि नोबडी हेट्स डर्टी पॉलिटिक्स, ठीक है, ऐसे भी बना सकते हैं। ये भी नेगेटिव है क्योंकि देखिए नोबडी लगा हुआ है, नोबडी का मतलब ये हुआ कि नेगेटिव वर्ड लिखा हुआ है और हेट्स डर्टी पॉलिटिक्स, या आ, यानी कि कोई भी जो नहीं, इसमें देखिए सेंस चेंज हो रहा है बेटा, लिखा हुआ है everyone hates dirty politics, nobody, यहां पर सेंटेंस गलत हो जाएगा बेटा। किसने बनाया था? देखिए लव, यहां डर्टी की जगह पर लव लिखना पड़ेगा, ठीक है। नोबडी, सॉरी मैं कहां लिख रहा हूं, एक मिनट रुकिएगा बेटा, एक मिनट रुक जाइएगा, मैं आपको तरीका बता रहा हूं, ठीक है। देखिए बात समझिएगा, नोबडी लग गया बेटा तो लव्स लगाना पड़ेगा, ठीक है। नोबडी लव्स डर्टी पॉलिटिक्स ये लिखना पड़ेगा, ठीक है। हेट्स नहीं लिखेंगे बेटा, तब यहाँ पर लव्स लिखिए या लाइक्स लिखिए, ठीक है, कि कोई भी डर्टी पॉलिटिक्स को पसंद नहीं करता, लाइक्स लिख दीजिए, नोबडी लाइक्स डर्टी पॉलिटिक्स, या वो लव्स भी दे सकता है, तो याद रखिएगा, ठीक है। लाइक्स भी सही है, जो भी आपके ऑप्शंस में रहेगा वो दोनों नहीं देगा कभी भी। तो यदि नेगेटिव लगाया है तो यहाँ पर फिर आपको क्या करना होगा, पॉजिटिव लगाना होगा, ठीक है, यानी कि हेट का अपोजिट लगाना होगा। और यही चीज जब आपके दो दो नेगेटिव होते हैं तब आपको एज इट इज मतलब उसका सिनोनिम ही यूज कर सकते हैं आप, लेकिन उसका एंटोनिम यूज वहां नहीं करना है, ठीक है। बात समझ में आ गई आप सभी को? चलिए, हाँ राज वीआईपी सबको समझ में आ रहा है? चलिए बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है, मैं खुद गलत कर गया आप लोगों को कमेंट देखने में। चलिए बात समझ में आ गई होगी, आसान है। तो यही रूल है बेटा, देखिए नॉट ये नेवर लगाना है और सिनोनिम आप यूज कर सकते हैं मेन वर्ड का, ठीक है। तो कभी-कभी हम ये सोच जाते हैं कि अरे यहाँ तो लिखा ही नहीं कुछ भी ऐसा, तो सिनोनिम वर्ड भी यूज होता है, नॉट नेवर लगता है। ये चीज़ें मैंने आपको बता दी, ठीक है। इसके बाद अब आपको बनाना है ये by using not, by using not plus verb की, मतलब वर्ब में फेल टू लगा करके, ये देखिए ये नॉट और साथ में फेल टू लगा करके आपको बनाना है। तो आप कैसे बनाएंगे, ही सॉ द कुतुब मीनार, और यही वाला स्ट्रक्चर आपके एल टी ग्रेड में पूछा गया था, ही सॉ द कुतुब मीनार, और इसका आपको बनाना है बेटा अफर्मेटिव बनाना है। क्या बनाना है, अफर्मेटिव बनाना है, ठीक है। एक बार फिर से बताने वाला बेटा ऐसा नहीं है रानी, आप वीडियो को रिपीट करके देख लीजिएगा, आपको चीज़ें मालूम चल जाएंगी खुद ही, ठीक है। कभी-कभी क्या होता है हम एक बार में नहीं पकड़ पाते हैं, इसका मतलब ये नहीं है, तो आप वीडियो को एक बार रिपीट करके देख लीजिएगा, आपको आसानी से समझ में आ जाएगी बातें, ठीक है। सर इनमें से कोई एक आया तो इनको ही सिलेक्ट करेंगे ना बेटा, एक ही आता है, इससे ऐसे नहीं फंसाएगा आपको कभी भी। दो स्ट्रक्चर सेम सेम कैसे दे सकता है ज़रा से शब्दों में सिनोनिम्स बदल करके, ऐसा नहीं आता कभी, ठीक है। ये तो स्ट्रक्चर ही पूरा चेंज होगा। हाँ बिल्कुल किशन पटेल, देखिए ही सॉ द कुतुब मीनार आपने बनाया तो इसको बना सकते हैं आप ही। अब देखिए ये बेटा वर्ब की सेकेंड फॉर्म है, तो आपको लगाना होगा डिड लगाना होगा। अब डिड नॉट लगाया और फेल टू लगाया और सी द कुतुब मीनार, ठीक है। अब बहुत लोग कहेंगे अब देखिए दिमाग में हम लोग क्या सोचते हैं, हम लोग एग्जाम में सोचते हैं कि डिड नॉट लगाए अफर्मेटिव बनाना है तो ये वाला तो हो ही नहीं सकता। सोचते कि नहीं सोचते हैं, आप खुद सोचिए। हम सोचते हैं कि अफर्मेटिव बनाना है और डिड नॉट लगा है तो ये तो अफर्मेटिव हो ही नहीं सकता, हम ऐसा लॉजिक लगाते हैं। लेकिन ये बात भूल जाते हैं कि डिड नॉट के बाद में फेल लिखा हुआ है, यानी एक नॉट लिखा हुआ है, ऊपर से एक फेल टू लिखा हुआ है, तो दो नेगेटिव मिलकर के, दो नेगेटिव मिलकर के पॉजिटिव सेंटेंस होते हैं, ठीक है। यानी कि अब आपको समझना ये है कि देखिए अब मैं कंपैरिजन करके आपको दिखाता हूं एक चीज का। मैंने पहली बात तो ये पॉइंट कहा, मैंने कहा कि डिड नॉट और फेल लिखा, मतलब दो नेगेटिव हैं, साथ में वो पॉजिटिव सेंटेंस बनाते हैं, तो ये अफर्मेटिव का सेंस आपको दे रहा है। यानी कि उसने ताजमहल देखा और वो ताजमहल देखने में फेल नहीं हुआ, मतलब कि उसने ताजमहल देखा, अफर्मेटिव का सेंस आ रहा है। लेकिन वहीं पर जब हमने यू आर इंटेलिजेंट बनाया था और कहा था कि इसका नेगेटिव स्ट्रक्चर बनाइए, तो हमने कहा था you are not without wisdom, ठीक है।
तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर चूंकि सेंटेंस हमारा अफर्मेटिव था और हमको सेंस भी अफर्मेटिव का देना था, लेकिन हमें स्ट्रक्चर नेगेटिव बनाना था तो हमने बना दिया। लेकिन अफर्मेटिव बनाते समय यदि आप एक बार नेगेटिव का यूज करते हैं तो एक और नेगेटिव वर्ड लगा करके आप उस सेंटेंस के मीनिंग का अफर्मेटिव सेंस दे सकते हैं, याद रखिएगा। अब जैसे कि माय ब्रदर प्लेज क्रिकेट, तो आप लिखेंगे कि माय ब्रदर, अब बेटा देखिए प्लेज लिखा हुआ है, और जब बात प्लेज लिखा हुआ है तो मतलब प्रेजेंट की बात है तो डज नॉट लगाएंगे, does not fail to play cricket, ठीक है। चलिए बात समझ में आ गया। चलिए इसके बाद नेक्स्ट बनाते हैं स्पीक द ट्रुथ। बेटा सच बोलिए, स्पीक द ट्रुथ बनाइए, कैसे बनाएंगे? तो आप बनाएंगे don't fail to speak the truth, यानी कि झूठ बोलने में कभी फेल मत होइए, मतलब कि सच बोलिए। स्पीक द ट्रुथ यानी कि फेल टू स्पीक, सच बोलने, सच बोलने में कभी फेल मत होइए, मतलब कि सच बोलिए, सच बोलने में कभी फेल मत होइए, मतलब कि सच बोलिए, ठीक है। डोंट फेल टू स्पीक, तो अफर्मेटिव का सेंस देना है, ठीक है। तो अफर्मेटिव का तो नॉट प्लस फेल टू, दो नेगेटिव मिलकर के अफर्मेटिव का सेंस देते हैं, ये बात भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए चलिए शिवम करें, आज अभी, आज भी नया सीखने को मिला है। मेरे क्लास में हमेशा कुछ नया ही रहता है शिवम <laughs> है ना। मेरी कोशिश रहती है कि आपको एग्जाम के लिए तैयार कर दूं बिल्कुल अच्छे से, ठीक है। और जब मैं वाकई में पूरे मन से पढ़ाता हूँ ना तो मुझे पूरा दिन मेरा बड़ा खुशी से गुजरता है कि आज मैंने अच्छा पढ़ाने की कोशिश की और बच्चों ने कहा कि अच्छा पढ़ाया है। अब देखिए अफर्मेटिव से आपको क्या करना है, नेगेटिव बनाना है, ये तो मैंने आपको बता ही दिया है, ठीक है। तो आप।